हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष टॉपिक प्रस्तुत हुआ है, कई मानने में काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम व्यू से, ठीक है। इसमें हम हर एक बात पे विस्तार पर चर्चा करेंगे और वो सारे जो है पहलू पर विचार करेंगे जो अब तक अछूता था। तो चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
सामाजिक नियंत्रण। देखिए, सामाजिक नियंत्रण काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। कहते हैं समाज तभी समाज रहता है जब उसमें नियंत्रण स्थापित किया जाए। समाज तब समाज नहीं रह जाता है जब उसमें नियंत्रण न हो। तो सामाजिक नियंत्रण काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखा जाए तो सामाजिक नियंत्रण से तात्पर्य यही है कि किसी भी समाज द्वारा अपने अड़ियल या अनियंत्रित सदस्यों को वापस लाइन में लाने के लिए उपयोग किए जाने वाले विभिन्न साधन से है कि हमारे समाज में कुछ व्यक्ति ऐसे भी होते हैं जो दूसरे की बातों को नहीं मानते हैं और अपना ही चलाते हैं। ऐसे व्यक्तियों के लिए समाज नियंत्रण काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि समाज हर एक व्यक्तियों की महत्वपूर्ण योगदान से चलता है। अगर कुछ व्यक्तियों की योगदान गलत है, उसको अड़ियल बिहेवियर है, तो समाज को जो है कई तरह से नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है सामाजिक नियंत्रण। देखा जाए तो यह सामाजिक प्रक्रिया, तकनीक और रणनीति है जिनके द्वारा व्यक्तियों या समूहों के व्यवहार को नियंत्रित किया जाता है। क्योंकि ये तकनीक है, ये एक रणनीति है, क्योंकि समाज अगर कंट्रोल नहीं रहेगा तो हमारा जीवनचर्या ही बिल्कुल तहस नहस हो जाएगा। आज समाज में जो प्रतिमाएं बदलते चले जा रहे हैं, इससे समाज के विघटन भी हो रहे हैं। कहते हैं अगर समाज में नियंत्रण न हो तो हर कोई जो है अपनी बातें चलाने लग जाएगा, और ये आज के आधुनिक युग में देखने को मिला है। तभी आप देख सकते हो कि समाज जो है काफ़ी विघटित होती चली जा रही है, क्योंकि समाज पे नियंत्रण लोग जो है खो रहे हैं, और सामाजिक नियंत्रण होना काफ़ी महत्वपूर्ण है। इससे जो है हमारे समाज का अस्तित्व बना रहता है। देखा जाए तो ये व्यक्तियों के व्यवहार को विनियमित करने के लिए बल का उपयोग या समाज में व्यवस्था बनाए रखने के लिए व्यक्तियों मूल्य का लागू करना हो सकता है। देखिए, देखा जाए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि व्यक्तियों के व्यवहार, देखिए व्यवहार जो है बच्चे भी समाज से ही सीखते हैं। जब समाज में गलत चीज़ों का अनुसरण हो रहा होगा तो बच्चे अच्छे बातों का अनुसरण किस प्रकार कर सकते हैं।
और देखा जाए तो हर माता पिता चाहे वो जैसे भी हों, अपने बच्चे को अच्छे बिहेवियर ही सिखाना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि समाज में उसका नाम हो। और ये नाम तब होगा जब समाज में उनका जो है व्यवहार सामान्य हो और आप उस पर जो है सामाजिक तौर पर नियंत्रण करो, तभी समाज में जो है इनका बिहेवियर भी अच्छे रहेंगे और वो आदर्शमय भी बन के खड़े होंगे। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है सामाजिक नियंत्रण के साधन। अब देखिए, सामाजिक नियंत्रण बहुत ही काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो सामाजिक नियंत्रण के कौन-कौन से साधन हो सकते हैं? अगर हम सामाजिक नियंत्रण के साधनों की बात करें तो एक अनौपचारिक हो सकता है, एक औपचारिक हो सकते हैं। अब अनौपचारिक औपचारिक क्या है, इसको हम देखें। देखा जाए तो औपचारिक औपचारिक साधन का में ये आता है कि जब नियंत्रण के सहितबंध, व्यवस्थित और अन्य औपचारिक तंत्र का उपयोग किया जाता है तो इससे औपचारिक सामाजिक नियंत्रण के रूप में जाना जाता है। यानी नियंत्रण के संहिताबद्ध यानी सिस्टमैटिक व्यवस्था की जाती है, यानी औपचारिक रूप से की जाती है। तो इसे हम जो है औपचारिक सामाजिक नियंत्रण के रूप में जान सकते हैं, देख सकते हैं। देखा जाए तो औपचारिक सामाजिक नियंत्रण की एजेंसियों और तंत्र है, उदाहरण के लिए कानून और राज्य। औपचारिक सामाजिक नियंत्रण के सबसे महत्वपूर्ण एजेंसियां यहाँ कानून है। कहते हैं अगर लोगों को समाज से डर खत्म हो गया है, लेकिन फिर भी कानून का जो है कुछ हद तक जो है डर जरूर रहती है और समाज भी नियंत्रण में भी कानून के नियंत्रण में ही रहती है। इसलिए औपचारिक रूप में देखा जाए तो कानून और राज्य जो है सामाजिक नियंत्रण के एजेंसियों के और तंत्र के रूप में देखे जा सकते हैं। आधुनिक समाज में सामाजिक नियंत्रण के औपचारिक तंत्र और एजेंसियों पर जोर दिया जाता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि आधुनिक समाज में अगर सामाजिक नियंत्रण करना है तो हमें औपचारिक तंत्र के एजेंसियों पर जोर देना पड़ेगा और उसको मजबूत और सशक्त बनाने की ज़रूरत पड़ेगा, क्योंकि तभी जो है समाज नियंत्रण में रह सकता है। अगर समाज के नियंत्रण खो दिया तो समाज जो है विघटित हो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। क्योंकि समाज तभी तक समाज है जब सभी व्यक्ति समाज के रूल रेगुलेशन नियमों को पालन करते हैं, तभी तक वो समाज है। अगर रूल रेगुलेशन का पालन नहीं करोगे तो वो समाज कभी समाज रहेगी नहीं और बहुत जल्द जो है विघटित भी हो जाएगी। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है अनौपचारिक साधन। अनौपचारिक साधन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसे प्रत्येक समाज में एक अन्य प्रकार का सामाजिक नियंत्रण होता है जिसे हम अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण के रूप में जाना जा सकता है। यानी एक अन्य होते हैं जिस जिसका अपना एक अलग ही पहचान होता है। जैसे यह व्यक्तिगत होते हैं, अनौपचारिक और असंहिताबद्ध होते हैं। यानी इसमें जो है काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। जैसे इसमें मुस्कुराना, चेहरा बनाना, शारीरिक हाव भाव, भौहें चढ़ाना, आलोचना, उपहास, हंसी आदि शामिल होती हैं। ये जो है कंट्रोल करने के अनौपचारिक साधन हैं। आपको मैं समझा सकता हूँ इस बात को कि मान लीजिए कोई गलत व्यक्ति जो है गलत कार्य कर रहा है समाज में, अगर उस व्यक्ति को अगर आप चिढ़ाते हो, उस पर हंसी उड़ाते हो कि तुम्हारा किया हुआ कार्य गलत है और तुम गलत रास्ते पे जा रहे हो, तो ये हो सकता है कि वो व्यक्ति सदैव के लिए उस रास्ते को छोड़ दे, या ये भी हो सकता है कि वो उससे भी डेंजरस बन जाए। लेकिन देखा जाए तो अनौपचारिक साधन इसी तरह से देखा जा सकता है कि अगर मान लीजिए आपने कई फिल्में भी देखे होंगे जिसमें हीरो जो होता है गुंडे के रूप में होता है और उसमें जो हीरोइंस होती होती है हीरोइन, वो जो होती है सिंपली फॉर्म में होती है। जब हीरोइंस के कह, हीरोइन के कहने पर जो है हीरो जो है हर एक गलत काम कार्य को छोड़ देता है, उसकी मुस्कुराहट, उसको देखना, ये सारे चीज़ उसको भाता है और सारे अपराध छोड़ के वो जो है उसी के पीछे पड़ जाता है। तो देखा जाए तो इसमें हम अनौपचारिक साधन के रूप में देख सकते हैं इसको, क्योंकि इसमें मुस्कुराना हो गया, चेहरे बनाना हो गया, शारीरिक हाव भाव हो गया, भौहें चढ़ाना, आलोचना करना, उपहास उड़ाना और हंसी आदि शामिल होती है। तो ये एक महत्वपूर्ण साधन है। देखा जाए तो किसी व्यक्ति के कारण दूसरे व्यक्ति का अगर सुधार हो रहा है तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात आता है और इसे हम अनौपचारिक साधन के रूप में देख सकते हैं। देखा जाए तो एक ही समाज में इनके उपयोग में काफ़ी विभिन्नता भी हो सकती है, यानी एक ही समाज में इसके कई रूप भी देखने को आपको मिल सकता है। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ये काफ़ी प्रभावी होते हैं। हालांकि कुछ मामलों में सामाजिक नियंत्रण के औपचारिक तरीके अनुरूपता या आज्ञा आज्ञाकारिता लागू करने में पर्याप्त नहीं हो सकते। जनरल सी बात है, ये तो सही है कि अनुरूपता और आज्ञाकारिता लागू करने में पर्याप्त नहीं होंगी, क्योंकि ये कुछ मामलों में सामाजिक नियंत्रण के औपचारिक तरीके हो सकती हैं। देखा जाए तो हमारी ज़िंदगी में ऐसे बहुत से आप एग्जाम्पल देख सकते हो कि कुछ व्यक्ति जो होते हैं गलत रास्तों पे चल देते हैं, लेकिन किसी व्यक्ति के अच्छे गुण, अच्छे व्यवहार और अच्छे बातें करने के कारण वो उस गुण चीज़ों को छोड़ना चाहते हैं और उससे दूर जाना चाहते हैं और समाज में एक सम्मान भरा जीवन व्यक्त करना चाहते हैं। तो ऐसे काफ़ी अनौपचारिक साधन हो सकते हैं। अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण के विभिन्न एजेंसियां भी हो सकती है, जैसे परिवार, धर्म, रिश्तेदारी आदि। परिवार में भी रह के हम अनौपचारिक साधन के रूप में देख सकते हैं कि परिवार भी अपने बच्चों को सही रास्ता, मार्गदर्शन दिखा सकता है। कहते हैं धर्म भी एक ऐसा चीज़ होती है जिससे हम किसी व्यक्ति को गलत रास्ते पर जाने से रोक सकते हैं। हम ये कहते हैं कि हमारे धर्म में ऐसी कुछ भी बातें नहीं कही गई है, हमें अधर्म नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारे धर्म में लिखा है कि अधर्म करना सबसे बड़ा पाप है। तो इससे आप समझ जाते हो कि भाई नहीं, ये गलत चीज़ है।
रिश्तेदारी, सबसे बड़ी बात होती है रिश्तेदारी। अगर आपको पता होगा कि कोई बच्चा अगर गलत करता है तो सबसे पहले रिश्तेदार ही आलोचना करते हैं। और हम यही बात कर, कहते हैं अपने बच्चों से कि तू अगर ऐसा गलत कार्य करेगा तो हमारे रिश्तेदार क्या सोचेंगे, कोई रिश्तेदार ही अपने रिश्तेदार छोड़ देंगे, तो इस कारण से हम डर भी जाते हैं और हम उस सब गलत कार्य को छोड़ देते हैं। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि हम, हमें जो है परिवार, धर्म, रिश्तेदारी की जो है औपचारिक सामाजिक नियंत्रण के रूप में देखे जाते हैं, जो काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। उसके पश्चात देखें तो सामाजिक नियंत्रण का प्रभाव, ये काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है कि सामाजिक नियंत्रण का प्रभाव देखा जाए तो सामाजिक नियंत्रण का प्रभाव भी काफ़ी देखने को मिलता है कि प्रतिबंधों के माध्यम से सामाजिक नियंत्रण सकारात्मक भी हो सकता है और नकारात्मक दोनों हो सकती हैं। यानी देखा जाए तो ये सकारात्मक भी हो सकते हैं और नकारात्मक भी हो सकती हैं। मंजूरी, इनाम या सजा का एक तरीका भी है जो व्यवहार को सामाजिक रूप से अपेक्षित रूप से मजबूत करता है कि हमें ये डर होता है कि अगर हम गलत करते हैं तो हमें सजा दी जाती है, अगर हम अच्छे करेंगे तो हमें इनाम दी जाएगी। तो ये भी सामाजिक नियंत्रण का सबसे महत्वपूर्ण प्रभाव हो सकता है। समाज के सदस्यों को अच्छे एवं अपेक्षित व्यवहार के लिए पुरस्कृत किया जा सकता है। देखिए, कोई अगर व्यक्ति अच्छा कार्य करता है तो समाज ये कहती है कि व्यक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसे समाज में उसको जो है पुरस्कृत भी की जाती है, यानी रिवॉर्ड भी दी जाती है। इसे दूसरे व्यक्ति जो है देख के समझ के अपने जो गलत कार्य करते हैं उनको भी छोड़ देते हैं। तो ये सामाजिक नियंत्रण का प्रभाव भी देखने को मिल सकता है कि एक व्यक्ति के कारण दूसरे व्यक्ति का जो है प्रभाव बदलता है। तो ये सामाजिक नियंत्रण के सबसे महत्वपूर्ण जो है रूल रेगुलेशन हो सकती हैं। उसके पश्चात बात करें तो दूसरी ओर नकारात्मक प्रतिबंधों का उपयोग नियमों को लागू करने और विचलन को रोकने के लिए किया जा सकता है। देखिए, जो विचलन होती है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होती है और विचलन के रोकने के लिए नकारात्मक प्रतिबंधों का उपयोग जो है नियमों को लागू किया जा सकता है। अब कंफ्यूज में आप ये हो गए कि विचलन होती क्या है, तो चलिए देखते हैं विचलन होती क्या है। देखा जाए तो विचलन काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। विचलन की क्रियाओं के तरीकों का संदर्भ करता है, यानी विचलन क्रियाओं के तरीकों को संदर्भ करता है, यानी विचलन जो होती है आपकी क्रियाओं को जो है बताता है कि आप कैसे क्या कर रहे हो। जो किसी समूह या समाज के अधिकांश सदस्यों द्वारा रखे गए मापदंडों या मूल्य के अनुरूप नहीं होते हैं। यानी हमें ये बताते हैं विचलन कि जो हमारे समाज या समूह ने जो मानदंड रखे हैं, जो मूल्य रखे हैं, क्या आप उसके अनुरूप हो, क्या उसके अनुरूप नहीं होते हो।
जिसे विचलित माना जा सकता है, वो उतना ही व्यापक रूप से परिवर्तनशील है जितना कि मानदंड और मूल्य में विभिन्न संस्कृति और उपसंस्कृतियों को अलग करते हैं। देखिए, संस्कृति तो आपको पता ही होगा और उपसंस्कृति तो आपको पता ही होगा कि दोनों बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है। संस्कृति और उपसंस्कृति, संस्कृति जो आपकी है, उपसंस्कृति जो इसने, जिसको आपने अपना लिया है, इसके अंतर्गत Tripan study centre में वीडियो है, देख सकते हो और इसको और भी अच्छे से समझ सकते हो। तो यहाँ देखा जाए तो विचलित माना जाता है कि उतना ही व्यापक रूप से परिवर्तनशील होता है जितना कि मापदंड और मूल्य। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ आता है। उसके पश्चात देखें तो इसी तरह विभिन्न विचारों के चुनौती दी जा सकती है, यानी विचारों को विचलन के द्वारा चुनौती दी जा सकती है और वह एक अवधि से दूसरे अवधि में बदलते रहते हैं। देखा जाए तो विचलन जो है एक अवधि से दूसरे अवधि में बदलसार है, यानी बदलता ही रहता है ये। उदाहरण के लिए एक अंतरिक्ष यात्री बनने का चयन करने वाली महिला को एक समय में पथभ्रष्ट माना जा सकता है और दूसरे समय में उसी समाज में भी उसकी सराहना की जा सकती है। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कितनी महत्वपूर्ण बात बताई गई है कि जब कोई लड़की, जब कोई महिला जीवन में बहुत ऊपर उड़ान उड़ना चाहती है तो सभी समाज जो है उसकी आलोचना करते हैं, लेकिन जब वो सक्सेस प्राप्त कर लेती है, जब उस ऊंचाई पे वो पहुंच जाती है तो सभी समाज उसको सम्मान करते हैं, उसको सम्मान के दृष्टि से देखते हैं। तो देखा जाए पहले कोई कार्य नहीं किया जा रहा था, जब कोई व्यक्ति करने की कोशिश कर रहा था तो समाज उसको जो है पथभ्रष्ट कह रहे थे, लेकिन जैसे उसने वो मुकाम हासिल कर लिया, लोग उसको जो है आंखों के पलकों पे रख लिया। तो ये विचलन है कि समय के साथ जो है बदलता रहता है। तो आप विचलन भी समझ गए होंगे, यानी डिवेंस काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर था। इसी के साथ दोस्तों हमारा इतना तक टॉपिक जो था खत्म हो जाता है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। ये पॉइंट सब जो थे बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण थे एग्जाम व्यू से कक्षा ग्यारहवीं के बच्चों के लिए जिन्होंने Sociology सब्जेक्ट रखा हुआ है। देखा जाए तो Tripan study centre आपसे यही चाहता है कि जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। ठीक है, पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, तो सोचना नहीं दोस्तों, समझना नहीं है इतना अधिक, क्योंकि आपको पता ही होगा कि Tripan study centre eight से लेकर एम ए तक के बच्चों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्लेटफॉर्म तैयार किया हुआ है। तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। एक बार अगर आप Tripan study centre में जुड़ जाइएगा तो कई सालों तक जुड़े रहिएगा, इसलिए सोचिए नहीं, विचार न कीजिए, अभी Tripan study centre सब्सक्राइब करने वाले में सेव कीजिए।